यदि आप भी अपनी हाइट को लेके कंसर्न हैं और बहुत सारी क्वेरीज आपके पास हैं और बहुत सारे मिथ से आप डील कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें लोग आपको बता रहे हैं और आप खुद बहुत कुछ कर रहे हैं, तो हाइट के बारे में जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है और जो वैज्ञानिक तरीका है और जो science आपकी हाइट के बारे में आपको एक क्लियर कट डायरेक्शन देती है, आज आप उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फिर ये video आपके लिए है, video को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मैं as a consulting physician and cardiologist last 18 year से साउथ दिल्ली छतरपुर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ एज ए फिजिशियन। तो आज मैं आपसे डिस्कस करूँगा हाइट के बारे में और हाइट के बारे में जो सही वैज्ञानिक तरीका है हम वो डिस्कस करेंगे। ये बहुत आवश्यक है कि आप चीज़ों को सही तरीके से समझें, वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखें, तो उससे न केवल आप मिथ और बहुत सारे कन्फ्यूजन से बच सकते हैं, बल्कि जो एक्सपेरिमेंट आपको नुकसान देते हैं या आपके शरीर को नुकसान देते हैं उससे भी आप बच पाएंगे। देखो, सबसे पहली बात यह है कि आपकी जो हाइट है वो आपके पेरेंट्स को बिलोंग करती है। पेरेंट्स से मेरा मतलब है कि आपकी मदर की साइड और आपके फादर की साइड की जो तीन जनरेशन होती हैं उसको वो बिलोंग कर सकती है। बट 90% अकॉर्डिंग द science आपकी जो हाइट है वो आपके पेरेंट्स को बिलोंग करती है। यानी आपने देखा होगा कि आप मॉर्फोलॉजी में, देखने में, आपका हेयर का टेक्सचर, आपका स्किन का कलर, आपका ओवरऑल कम्प्लेक्शन, आपके फीचर्स आइदर मदर को बिलोंग करते हैं और फादर को बिलोंग करते हैं, या फिर आप हाइब्रिड होते हो। हाइब्रिड से मतलब है कि आप दोनों का एक मिला जुला रूप होते हो, एक थर्ड टाइप ऑफ एक बॉडी आपकी बनती है, लेकिन उसका मतलब होता है कि आप दोनों के फीचर्स को कैरी करते हो। और बहुत सारे लोग कहते भी हैं आपके फैमिली में कि भाई आप अपनी मदर से मिलते हो या फादर से मिलते हो या भाई से मिलते हो या मामा से मिलते हो, या फिर आप अपने मदर के साइड या फादर के साइड किसी और से रिफ्लेक्ट करते हो। यानी कि आप कहीं ना कहीं एनी हाउ फिजिकल मॉर्फोलॉजी में जैसे कनेक्ट करते हैं वैसे ही आपकी हाइट का एक पार्ट होता है। लेकिन 10% लोग ऐसे हो सकते हैं कि जिनका जो बिलोंगिंग है हाइट की वो मदर की साइड की तीन पीढ़ी और फादर की साइड तीन पीढ़ी में से किसी एक पे हो सकता है, या फिर फाइव पीढ़ी तक भी जा सकता है। यानी लास्ट फाइव जनरेशन मदर की साइड, लास्ट फाइव जनरेशन आपके फादर की साइड। तो कई बार ये देखा जाता है कि मदर फादर की हाइट कम होने के बावजूद भी बच्चों की हाइट थोड़ी ज़्यादा हो सकती है या कम हो सकती है। तो उसको लेके परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही तो वो कोई अपवाद है और ना ही कोई बीमारी है, वो एक कंप्लीट प्योर science है और science इस तरीके से ही डील करती है। इसके बाद आते हैं कि क्या हाइट को बढ़ाया जा सकता है। यस, कंप्लीटली, यदि आप सही व्यायाम करें, सही फूड लें, अच्छी नींद लें, प्लस आपके जो हार्मोन्स का सिक्रीशन है बॉडी के अंदर, यदि वो रेगुलेट रहे, नॉर्मल रहे, तो आप अपनी हाइट को जो आपकी स्टैंडर्ड हाइट यानी जो आपके बॉडी में, जो आपके जेनेटिक कोड में हाइट जितनी हाइट आनी थी, उससे आप टू टू फाइव सेंटीमीटर अपनी हाइट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। कि सपोज़ आपको एक सौ पैंसठ, वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर या वन सेवेंटी सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी थी, तो यदि आप सही फूड लेते हैं, Exercise करते हैं, तो आपकी हाइट 175 तक जा सकती है और इस हाइट को आप तीन महीने से बारह महीने में अचीव कर सकते हैं। तो ये एक पार्ट है। अब हम आते हैं सबसे पहले Exercise वाले पार्ट पे कि हाइट बढ़ाने के लिए कौन सी Exercise हैं जो medically according the protocol recommended हैं और उनका एक साइंटिफिक डेटा है कि उनसे आपकी हाइट बढ़ती है। सबसे पहली Exercise है कि आप ताड़ आसन करें। ताड़ आसन का मतलब है कि आप बॉडी को स्ट्रेट ऊपर की साइड स्ट्रेच करें, आप अपने पंजे पे जाएं और होल्ड करें। ये फाइव टाइम से शुरू करें और इसको ट्वेंटी टाइम तक लेकर जाएं और आप टेन सेकेंड आप अपने को एक एक्टिव स्ट्रेच पोस्चर में होल्ड करना है आपको। तो सबसे पहली Exercise है ताड़ आसन, जो कि साइंटिफिक रूप से अप्रूव्ड है, आयुर्वेद योगा भी इसको अप्रूव करता है। तो आप ताड़ आसन रेगुलरली करिए, इससे आपकी हाइट बढ़ाने में काफ़ी मदद मिलती है। सेकंड Exercise है कि आप पेड़ पे लटकिए या आप किसी आ, कुछ बना लीजिए जिस पे कि आप लटक पाएँ, तो आप लटकिए और आप अपने बॉडी को स्ट्रेट खींचिए, यानी एक बार, दो बार, तीन बार आप अपने हेड को लगाएं या उस पाइप को जो भी आपने टारगेट वो बनाया उसको आप चूमें, तो ये भी आपको काफ़ी हद तक मदद करता है। दो Exercise. तीसरी Exercise है जो कि साइंटिफिक प्रूवन है, सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार के जो पॉस्चर्स हैं वो आपको दोनों साइड में स्ट्रेच करते हैं, यानी आपके लोअर पार्ट को भी स्ट्रेच करते हैं और आपके अपर पार्ट को भी स्ट्रेच करते हैं। तो सूर्य नमस्कार काफ़ी हेल्पफुल है आ, और ये सब कर सकते हैं और ये बहुत ही नॉर्मल व्यायाम है, आप घर पे कर सकते हो, आप कभी भी कर सकते हो और इसको खुद नॉर्मली सीखा भी जा सकता है, ये कोई बहुत डिफ़िकल्ट Exercise नहीं है। नेक्स्ट है आपका चक्र आसन। चक्र आसन से भी आपकी हाइट को बढ़ाने में काफ़ी हद तक मदद मिलती है, तो ये आप कर सकते हैं। उसके बाद है आपका रनिंग, यानी आप जितना दौड़ेंगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। बट दौड़ते समय मेक श्योर करें कि आप जितना आप अपने पंजे पे दौड़ सकते हैं, बॉडी को खींच के स्ट्रेट करके राइट पोस्चर रख सकते हैं, उससे बहुत फ़ायदा होगा। एंड नेक्स्ट है कि आप जितना स्ट्रेट आप अपने स्पाइन को रख सकते हैं उतना स्ट्रेट रखें। झुक के बैठना, झुक के काम करना, बड़े लंबे समय तक आप लैपटॉप के सामने या फ़ोन पे लंबे समय तक आप इंक्लाइन ना रहें, अगली तरफ फॉरवर्ड झुककर बैठने से भी आपकी हाइट डिक्लाइन करेगी और आपके पोस्चर में काफ़ी हद तक एक नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। तो पोस्चर करेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है और पोस्चर का ठीक रखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
जितना हो सके हार्ड मैट्रिक्स पे सोएं, जितना हो सके आप स्पाइन को स्ट्रेट रखें। इसके बाद आपका आता है जंपिंग एंड पीटी। जंप करने से भी आपकी हाइट बढ़ती है और पीटी करने से भी आपकी हाइट बढ़ती है। नेक्स्ट है आपके जो आउटडोर गेम है उसमें आप वॉलीबॉल खेल सकते हैं, आप फुटबॉल खेल सकते हैं, आप लॉन्ग जंप की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये सब तरीके हैं जो आपको हाइट में बढ़ाने में मदद करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आपकी हाइट बढ़ने से रुकेगी। यदि आप वेट ट्रेनिंग करते हैं 21 ईयर से पहले तो आप अपनी हाइट को रोकेंगे, ब्लॉक करेंगे, क्योंकि science का रूल ये है कि आपके शरीर की हाइट केवल एक डायरेक्शन में बढ़ सकती है। अब अब ये आपको डिसाइड करना है कि आप किस डायरेक्शन में शरीर को खींचना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं। यदि आपकी हाइट लंबी होगी तो आपका शरीर फैलेगा नहीं, और यदि आपने वेट मारना स्टार्ट किया, वेट ट्रेनिंग की जिसमें आपने हैवी वेट मारा, तो फिर आपके मसल्स और बोन्स फैल जाएंगे। आपकी बॉडी माइट भी मस्कुलर हो सकती है, लेकिन हाइट बढ़नी आपकी रुक जाएगी, फिर आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी। 21 ईयर से पहले वेट ट्रेनिंग की कोई आवश्यकता नहीं है। आप वन टू के जी वेट, मैक्सिमम फाइव के जी वेट से आप ट्रेनिंग कर सकते हैं, जिससे कि आपकी थोड़ी सी मसल्स इंप्रूव होंगी। लेकिन मसल्स इंप्रूव करने के लिए, मस्कुलर बॉडी के लिए आपके पास होल लाइफ है। यदि आप अंडर 25 या अंडर 21 हैं तो आप वेट ना मारें, आप नॉर्मल Exercise करें। उससे ना केवल आपकी हाइट बढ़ेगी बल्कि आपका स्टेमिना भी डेवलप होगा, आपका रेस्पिरेटरी रेट, आपका पल्स रेट, आपका ब्लड प्रेशर रेगुलेट होगा और आपकी ओवरऑल health जो है वो आपकी डेवलप होगी। कुछ लोगों की हाइट 25 साल तक बढ़ती है, कुछ लोगों की हाइट 21 साल तक बढ़ती है। तो after 25 you can do the weight training, but before 25 और 21 आप वेट ट्रेनिंग ना करें, उससे आपकी हाइट रुक जाएगी। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है फूड का। फूड का राइट कॉम्बिनेशन आप रखें 40 40 20, यानी 40% कार्ब्स, 40% प्रोटीन और द 20% फैट। ये तीनों कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप उबले हुए चना खाएं, आप सोयाबीन खाएं और आप पनीर खाएं, आप दूध पिएं, आप अखरोट बादाम खाएं, तो इनसे न केवल आपको अच्छा कैल्शियम मिलेगा बल्कि अच्छा प्रोटीन मिलेगा और ये आपके हार्मोन्स को रेगुलेट करने में भी मदद करते हैं। अब आता है क्लिनिकल और medical पार्ट। यदि किसी की हाइट रुक गई है और किसी का कंसर्न ये है कि उसे हाइट बढ़ानी है, तो आप अपने डॉक्टर से, फिजिशियन से मिल सकते हैं, वो आपकी इस प्रोसेस में कुछ मदद कर सकते हैं। जैसे कि वो कुछ एग्जामिनेशन कराएंगे जिसमें कि विटामिन डी, थायराइड, टीएसएच होगा, एक एक ग्रोथ हार्मोन्स का टेस्ट होगा और आपका सीरम कैल्शियम देखा जाएगा। यदि ये सब कुछ ठीक है तो आप नॉर्मल खाना खाएं, Exercise करें and your enjoy your life. यदि आपको क्लिनिकली कुछ कंसर्न है कि भाई टीएसएच कम ज़्यादा है या ग्रोथ हार्मोन्स कम ज़्यादा है या विटामिन डी की डेफिशिएंसी है या सीरम कैल्शियम की कैल्शियम की डेफिशिएंसी आपकी बॉडी में, तो फिर उसको क्लिनिकली करेक्ट करना होगा। उसके लिए डॉक्टर आपको कुछ प्रोटीन पाउडर या Multi vitamin type of the powders दे सकते हैं, कुछ टैबलेट रिकमेंड कर सकते हैं कैल्शियम की, और कुछ आपको फूड रिस्ट्रिक्शंस और कुछ फूड बता सकते हैं, तो उससे आपका ये क्लिनिकल पार्ट भी करेक्ट हो जाएगा। But make sure weight training से आपकी एक्सरसाइज हाइट रुकेगी। आप वेट ट्रेनिंग ना करें if you are less than 25 और आपका कंसर्न हाइट बढ़ाना है health के साथ, fitness के साथ, तो just wait for the weight training. After 25 you can do the weight training, but ज़्यादा मैक्सिमम वेट आप उठाएंगे तो आपकी हाइट रुकेगी और आपका शरीर फैलेगा, ना कि अपर डायरेक्शन में, यानी आपका हाइट बढ़ेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है, इसको आप समझें। बहुत सारे पेशेंट की क्वेरीज थी डे टू डे लाइफ में, तो ये आपको आज आंसर क्लियरली मिल गया होगा। तो आई होप ये video आपको अच्छा लगा। यदि video अच्छा लगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए, फ्रेंड के साथ शेयर करिए। और यदि आप इस video से एग्री हैं, ये साइंटिफिक फार्मूला आपको सही लगा, समझ आया है और आप ये फॉलो करना चाहते हैं, तो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you very much and take care yourself.